जालोन में एक शादी समहरों में कट्टे से फायर करने वाले दो आरोपियों को पुलिस ने ग्रफतार कर लिया है जिनके पास से एक अवैत कट्टा भी बरामत किया गया जालोन नगर शेतर के महला शाहगंज में सनिवार की रात को एक विवहागर में शादी समहरों का कारीकरम चल रहा था इसी बीच कुछ लोगों ने अवैत कट्टे से फायर कर दिया जिसमें एक व्यक्ति घायल हो गया गायल को इलाज के लिए अस्पतार ले जाया गया और साथ ही पुलिस ने आरूपियों खिलाप मामला दर्ज कर उनकी तलाश शुरू कर दी थी जिसमें रवी बार को पुलिस को सफलता हाथ लगी जहां मुख्विर की सूचना पर दोनों आरूपियों को ग्रफतार कर लिया गया जिनके पास एक अवैत कट्टा भी बरामत किया गया है पुलिस ने संबंदे धाराओं में मामला दर्ज कर आरूपियों को जेल भेज दिया है जालाओं से देवेस कुमार स्वानकार की रिपोर्ट अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे की प्रोग्रेस रुख गई है बच्चो को पर्शनल अटेंशन और सुरक्षा की जरुरत है और आपको अपने एरिया में अच्छे स्कूल नहीं मिल रहे तो अब आप बच्चो की जिम्मिदारी छोड़ दीजे हम पर जी हाँ क्योंकि यहाँ अनुहवी सिक्ष को द्वारा बच्चो को उच्ची सिक्षा के साथ निखारते हैं उनकी पर्शनल्टी को इस्कूल में वर्च्वल और वीडियो लर्निंग के साथ प्रैक्टिकल लर्निंग की समस्ति सुविधाएं उपलब्ध हैं बच्चो के देहरने का आलिसान इस्थान, होटल, बेल्व्यू, रेस्टुडेंट जहां है लजीज खाना, कॉंफ्रेंस हॉल, फुली एर कंडिशन रूम, यहां मिलेगा वाइपाई नेटबेक के साथ स्वच्च वातवरण, एक बार जरूर आएं, नारायन टॉकिस के पास स्टेशन रोट मौरानी पॉर, गौन्टक 193610-7730